जबलपुर से nagpur आ रहे ट्रक को पारशिवनी पुलिस ने आमली फाटक के पास रोककर तलाशी लेने पर उसमें 32 जानवर को बेदर्द तरीके से भरकर कत्ल के लिए nagpur की ओर आ रहा था, जिसकी गुप्त सूचना पहले से ही पारशिवनी पुलिस को मिली थी। पारशिवनी पुलिस ने सूचना के आधार पर आमली फाटक के पास शुक्रवार की सुबह जाल बिछाकर जबलपुर से nagpur की ओर आ रहा ट्रक को आमटी फाटक के पास रोका। पारशिवनी पुलिस ने ट्रक के पीछे के डाले में जांच करने पर उसमें 32 जानवरों को निर्दयी तरीके से कूट-कूट कर भरा गया था। तुरंत पारशिवनी पुलिस ने ट्रक चालक अब्दुल हकीम शेख वर्ल्ड अब्दुल वकील शेख उम्र 28 मुकाम जूनी खलासी लाइन कामटी को गिरफ्तार किया। इस कार्रवाई में कुल सत्रह लाख छिहत्तर हजार रुपए का मुद्देमाल पारशिवनी पुलिस ने जब्त किया। वहीं चालक को हिरासत में लिया गया। यह कार्रवाई पुलिस अधीक्षक ग्रामीण विशाल आनंद, अपर पुलिस अधीक्षक ग्रामीण डॉक्टर संदीप पखाले, सहायक पुलिस अधीक्षक और उप विभागीय पुलिस अधिकारी रामटेक अतीश कामले, इनके मार्गदर्शन में पुलिस निरीक्षक राहुल सोनवने के नेतृत्व में पुलिस हवलदार संदीप कड़ू, संदीप बलेकर, पुलिस अरविंद चौधरी ने की। घटना की जांच पारशिवनी पुलिस कर रही है। पारशिवनी से BCN NEWS के लिए रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।